हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो लेक्चर्स में हम डिस्कस करने वाले हैं फिजिक्स के मोस्ट इंपोर्टेंट 25 क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपोर्टेंट हैं। बार बार यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलते हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट 25 क्वेश्चन आज हम आपके लिए लेके आए हैं। इससे पहले भी जो है हमने वीडियो पिछली वीडियो लेक्चर्स में फिजिक्स के 50 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। अगर आप चैनल पर नए हो तो आप उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। चैनल की प्लेलिस्ट में जाके आप जो है आपको अलग से फिजिक्स की प्लेलिस्ट देखने को मिलेगी, वहां पर आप उस वीडियो को देख सकते हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट 50 क्वेश्चन थे जो आज जो हमने पहले भी डिस्कस किए, तो वहां से भी आपको क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। तो चलते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन पे। फर्स्ट क्वेश्चन पे जाने से पहले आपसे एक और रिक्वेस्ट रहेगी कि अगर आपने कोई भी स्टडी ग्रुप ज्वाइन किया है तो आप इस वीडियो को जरूर उसमें शेयर कीजिएगा और अपने फ्रेंड सर्कल के साथ भी शेयर कीजिएगा, ताकि जो है आपके फ्रेंड सर्कल भी इस वीडियो का फ़ायदा उठा सकें। और जितने भी आपके आप सोशल मीडिया अकाउंट्स यूज़ करते हैं आप जरूर वहाँ पे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि जो है आपका भी चैनल को सपोर्ट मिलता रहे और आपके लिए भी मैं अच्छी अच्छी वीडियो लेके आऊँगा। तो चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन आपके पास, one electron voltage is equal to one electron voltage is equal to one point six multiply ten raise to minus nineteen joule. ठीक है, वन इलेक्ट्रॉन वोल्टेज की जो वैल्यू होती है वो होती है आपके पास one point six multiply ten raise to minus nineteen joule. देखो एक आपके पास क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, एक पूछा जाता है कि वन इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर कितना चार्ज होता है। अगर आपके पास क्वेश्चन होता वन इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर कितना चार्ज होता है, ठीक है, तो अब आपका राइट आंसर होना था option D 1.6 multiply ten raise to minus nineteen coulombs. ठीक है, अगर आपके पास पूछा गया है one electron voltage, one electron voltage आपके पास इक्वल होता है, इसकी जो वैल्यू होती है वो होती है आपके पास option B 1.6 multiply ten raise to minus nineteen joule. किस तरह होती है, देखो वन इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर चार्ज होता है 1.6 multiply ten raise to minus nineteen coulomb multiply आपके पास क्या है, वोल्ट। ठीक है, वन इलेक्ट्रॉन चार्ज आपने लिखा, उसके बाद आपने वोल्ट भी लिखा, तो कुलम्स मल्टीप्लाई वोल्ट होता है जूल। ठीक है, एनर्जी के इक्वल, तब आपके पास राइट आंसर क्या होगा, 1.6 multiply ten raise to minus nineteen joule आपके पास इसका राइट आंसर रहेगा वन इलेक्ट्रॉन वोल्टेज का। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बार इस तरह के क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलते हैं। अगर आपके पास चार्ज पूछा गया है कि वन इलेक्ट्रॉन्स पे कितना चार्ज होता है, तब आपके पास इसकी वैल्यू होगी 1.6 multiply ten raise to minus nineteen coulomb. ठीक है, अगर आपके पास वन इलेक्ट्रॉन वोल्टेज पूछा गया है तब आपका राइट आंसर रहेगा option B 1.6 multiply ten raise to minus nineteen joule. Next question है आपके पास question number 52, one kilo watt hours is equal to one kilo watt hours is equal to thirty six multiply ten is to five joule. देखो काफी बार आपने देखा होगा कि बुक में आपको क्वेश्चन का आंसर क्या देखने को मिल रहा होगा, 3.6 multiply ten is to six joule. देखो दोनों के दोनों आंसर आपके पास राइट हैं, ये वाला आंसर भी राइट है और ऑप्शन बी आपके पास 36 multiply ten raise to five joule भी आपके पास राइट आंसर है। देखो यहाँ पर डेसिमल लगा हुआ है, अगर आप डेसिमल हटाएँ तो आपके पास जो है क्या आंसर आ जाएगा, 36 multiply ten raise to five joule आ जाएगा। ठीक है, तो दोनों आंसर याद रखने हैं आपने। ठीक है, इसका आंसर आपके पास ऑप्शन बी भी हो सकता है और जो आपको आपके पास जो है स्क्रीन पे लिखा हुआ मैंने वो भी आपके पास इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास universal time is based on, तो ये आपके पास बेस्ड होता है vibrations of the caesium atoms. Option C आपके पास क्वेश्चन नंबर 53 का राइट आंसर रहेगा, universal time is based on vibrations of the caesium atoms. Next question है 54, the nuclear cross section is measured in barns, it is equal to, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा आपके पास ऑप्शन सी आपके पास इसका राइट आंसर रहेगा ten raise to minus twenty eight metre square. ठीक है, आपके पास क्वेश्चन नंबर 54 का राइट आंसर रहेगा, one nuclear cross section is measured in barns, it is equal to, तो आपके पास जो है ten raise to minus twenty eight metre square आपके पास इसका राइट आंसर रहेगा। इस तरह के क्वेश्चन आपको HPTET में नहीं देखने को मिलते हैं, इस तरह के क्वेश्चन जो है आपको TGT Commission में देखने को मिलेंगे, आपके पास NEET JEE के एग्जाम में आपको देखने को मिलते हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, कमीशन में जरूर इस तरह के क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास question number 55, unit of momentum of inertia in MKS systems is, तो इसका जो है आपके पास यूनिट होता है ऑप्शन सी आपके पास क्वेश्चन नंबर 55 का राइट आंसर रहेगा। देखो आपके पास क्या पूछा गया है, the unit of momentum of inertia MKS systems. ठीक है, तो काफी बार इस तरह के क्वेश्चंस आपको एग्जाम में देखने को मिलते हैं। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा आपके पास ऑप्शन सी आपके पास इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, क्योंकि आपके पास मोमेंटम ऑफ इनर्शिया की अगर बात करें, इनर्शिया को आप मेजर करते हैं किलोग्राम में, किलोग्राम मल्टीप्लाई मीटर स्क्वायर आपके पास इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास question number 56, unit of stress is, तो आपके पास स्ट्रेस की जो यूनिट होती है वो होती है newtons per metre square. Option C आपके पास क्वेश्चन नंबर 56 का राइट आंसर रहेगा, क्योंकि आपके पास जो स्ट्रेस होता है स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन होता है। ठीक है, तो स्ट्रेन जो है यूनिटलेस क्वांटिटी होती है और आपके पास जो है स्ट्रेस की अगर बात करें ये होता है आपके पास फोर्स अपॉन एरिया। ठीक है, फोर्स अपॉन एरिया की अगर हम बात करें तो ये आपके पास प्रेशर की यूनिट होती है। इसी तरह अगर हम बात करें स्ट्रेस की और आपके पास प्रेशर की और आप हम बात करें पास्कल्स की, तो आपके पास इन सभी की same SI unit and same dimensional formula होता है। इसलिए जो एसआई यूनिट है आपके पास स्ट्रेस की वही आपके पास प्रेशर की होती है, वही आपके पास पास्कल की होती है। मोस्ट इंपोर्टेंट है, काफी बार इस तरह के क्वेश्चंस भी एग्जाम में देखने को मिलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 56 का राइट आंसर रहेगा आपके पास newtons per metre square. Next question है आपके पास Unit of Stefan constant is, इसका जो आपके पास राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी आपके पास क्वेश्चन नंबर 57 का राइट आंसर रहेगा, joule per metre square per second per kelvin की 4 आपके पास इसका राइट आंसर रहेगा। इस तरह के क्वेश्चन आपको काफी बार एग्जाम में देखने को मिलते हैं, काफी बार ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास unit of magnetic momentum is, तो मैग्नेटिक मोमेंटम का यूनिट भी काफी बार एग्जाम में देखने को मिलता है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। The unit of magnetic momentum is, तो आपके पास जो है एम्पियर मीटर स्क्वायर इसके पास इसका जो है यूनिट होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, काफी बार एग्जाम में देखने को मिलता है। Unit of magnetic momentum is, ठीक है, तो ampere metre square is the unit of magnetic momentum. Next question आपके पास curie is the unit of, curie आपके पास यूनिट होता है रेडियो एक्टिविटी का, ठीक है, तो radioactivity is unit of the curie. Most important है, काफी बार ये क्वेश्चंस भी एग्जाम में देखा गए हैं, curie is the unit of radioactivity. Next question आपके पास question number 60, hertz is the unit of, तो आप सभी को पता होगा क्योंकि काफी बार हम इसको डिस्कस चुके हैं, डिस्कस कर चुके हैं, तो आपके पास फंडामेंटल यूनिट है आपके पास, अ, फ्रीक्वेंसी की। Hertz is a unit of, hertz आपके पास किसकी यूनिट है, फ्रीक्वेंसी की यूनिट है, इसलिए ऑप्शन ए आपके पास क्वेश्चन नंबर 60 का राइट आंसर रहेगा, hertz is a unit of frequency. Next question आपके पास क्वेश्चन नंबर 61, 61 क्वेश्चन है आपके पास, 1 पिको फैरेड is equal to, तो 1 पिको फैरेड की अगर वैल्यू की हम बात करें तो आपके पास ये होती है ten is to minus twelve farad. Option C आपके पास इसका राइट आंसर रहेगा, 1 pico farad is equal to आपके पास ten is to minus twelve farad आपके पास इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास क्वेश्चन नंबर 62, क्वेश्चन नंबर 62 क्या है आपके पास, in SI henry is the unit of, SI henry is the unit of self inductance and mutual inductance, ठीक है। देखो अगर हम हेनरी की बात करें तो हेनरी आपके पास एक था आपके पास हर्ट्ज, अभी आपने देखा हर्ट्ज, ठीक है, थोड़ी देर पहले अभी हमने देखा hertz is the unit of frequency, but आपके पास हेनरी किसकी यूनिट होती है, ये आपके पास जो है both A and B, self inductance की यूनिट भी होती है और म्यूचुअल इंडक्टेंस की यूनिट भी होती है, इसलिए ऑप्शन सी आपके पास इसका राइट आंसर रहेगा, both A and B, mutual inductance and आपके पास सेल्फ इंडक्टेंस की यूनिट होती है। हेनरी आपने कंफ्यूज नहीं होना है, हर्ट्ज आपके पास यूनिट होती है फ्रीक्वेंसी की और आपके पास हेनरी यूनिट होती है म्यूचुअल इंडक्टेंस और सेल्फ इंडक्टेंस की। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, the unit of electromagnetic force is, तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स की जो यूनिट होती है वो होती है आपके पास जूल पर कूलम। क्या होती है आपके पास, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स की यूनिट होती है जूल पर कूलम्स आपके पास इसकी यूनिट होती है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बार ये क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलता है। The unit of electromagnetic force is, तो क्या यूनिट होती है आपके पास, joule per coulomb is the unit of electromagnetic force. Next question आपके पास question number 64, which of the following is not the unit of time. आपको इसमें इनमें से बताना है कि कौन सा जो है टाइम का यूनिट नहीं होता। तो ऑप्शन डी की अगर हम बात करें, ऑप्शन डी है आपके पास पैराइलेक्ट्रिक सेकंड्स। ये आपके पास लेंथ की यूनिट होती है ना कि, कि टाइम की। तो ऑप्शन डी आपके पास इसका राइट आंसर रहेगा, क्योंकि आप, आपको क्या इसमें बताना था कि इनमें से कौन सा जो है टाइम का यूनिट नहीं है। तो पैराइलेक्ट्रिक सेकंड आपके पास लेंथ का यूनिट है, डिस्टेंस की यूनिट हम कह सकते हैं, ठीक है। तो इसके, इसका राइट आंसर रहेगा आपके पास ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास unit of self inductance is. But काफी बार जो है इस तरह से भी आपको क्वेश्चन पूछ लेते हैं, मोस्ट इंपोर्टेंट है और इस तरह के क्वेश्चन जरूर आपको एग्जाम में देखने को मिलते हैं। तो अब आपके पास राइट आंसर क्या रहेगा, joule per coulombs multiply seconds और सभी के आपके पास अपॉन में होगा एम्पियर, ठीक है। ये आपके पास जो है यूनिट होती है सेल्फ इंडक्टेंस की। देखो आपको दोनों तरीके से आपको पता होना चाहिए, joule per coulombs multiply seconds upon ampere is the unit of self inductance और आपके पास हर्ट्ज भी आपके पास सेल्फ इंडक्टेंस की यूनिट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास, to determine the Young's modulus of the wire the formula is Y is equal to F upon A, force upon area multiply length upon del L आपके पास लिखा है, where L is the length, A is the area of cross sections of wire और डेल एल आपके पास दिए गए हैं change in the length of the wire and stress with force F, the conversion factors to change it from CGS system to MKS system is. तो इसमें जो आपके पास राइट आंसर रहेगा वो आपके पास रहेगा ऑप्शन सी 0.1 न्यूटन आपके पास इसका राइट आंसर रहेगा। देखो अगर हम बात करें फोर्स अपॉन एरिया आपके पास दिया गया है, क्वेश्चन नंबर 66 की अगर हम बात करें तो force upon area is equal to आपके पास दिया गया है लेंथ अपॉन डेल एल के पास के इक्वल, ठीक है। इसको आप किस में मेजर करते हैं, डाइन में, ठीक है, डाइन में अपॉन आपके पास centimetre sorry coulomb metre square. अगर हम डाइन की बात करें तो डाइन को क्या लिख सकते हैं, वन डाइन आपके पास इक्वल होता है टेन इज टू फाइव न्यूटन की, ठीक है, अपॉन आपके पास सॉरी वन सेंटीमीटर स्क्वायर है आपके पास ये वो, और वन सेंटीमीटर स्क्वायर की अगर हम बात करें, वन सेंटीमीटर स्क्वायर आपके पास इक्वल होता है ten is to minus four metre के, किसके इक्वल होता है, ten is to minus four metre के इक्वल होता है। तो मैं दोबारा लिख देता हूं आपके पास, ठीक है, डाइन आपके पास इक्वल वन डाइन इक्वल होता है ten is to minus five newtons की, और आपके पास जो है वन सेंटीमीटर स्क्वायर की अगर हम बात करें, वन सेंटीमीटर पर स्क्वायर की अगर हम बात करें तो वो इक्वल होता है ten is to minus four metre के, ठीक है, ठीक है, मीटर में कन्वर्ट कर दिया आपने सेंटीमीटर की वैल्यू, तब आपके पास जब ये ऊपर जाएगा तब आपके पास क्या हो जाएगा, टेन अकेला ही आपके पास रहेगा, ten is to minus one आएगा, ठीक है, और न्यूटन्स पर मीटर स्क्वायर आपके पास इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है, न्यूटन्स पर मीटर स्क्वायर आपका आ जाएगा और इसकी जो वैल्यू आपके पास आ जाएगी जब हम इसको अपॉन में लिख सकते हैं वन अपॉन टेन, ठीक है, तब आपके पास इसका राइट आंसर रहेगा होगा zero point one newtons per metre square. Most important है, इस तरह के क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास question number 67, Young's modulus of a materials has the same unit of. देखो यंगेस्ट मॉडुलस ऑफ मटेरियल की अगर हम बात करें, ये आपके पास जो है प्रेशर की तरह इसकी यूनिट होती है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। देखो प्रेशर की यूनिट आपके पास यंगेस्ट मॉडुलस की अगर हम बात करें, ये आपके पास इक्वल होता है स्ट्रेस के, किसके इक्वल होता है, स्ट्रेस के इक्वल होता है अपॉन स्ट्रेन के इक्वल होता है, अपॉन आपके पास स्ट्रेन के इक्वल होता है। और स्ट्रेस की अगर हम बात करें, इसकी जो यूनिट होती है वो होती है प्रेशर की तरह आपके पास न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। और स्ट्रेन की अगर बात करें, ये आपके पास यूनिट लेस क्वांटिटी होती है, ठीक है। तो आपके पास जो है ये किसके इक्वल आ गया आपके पास, Young's modulus of material has the same unit of pressure, ठीक है, आपके पास राइट आंसर रहेगा। और अगर हम बात करें फोर्स की, फोर्स की आपके पास क्या यूनिट होती है, न्यूटन होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास question number 68, one yard is in SI unit is equal to, one yard की आपको जो है एसआई यूनिट बतानी है कि किसके इक्वल होती है। इसका जो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी आपके पास क्वेश्चन नंबर 68 का राइट आंसर रहेगा 0.9144 मीटर आपके पास इसका राइट आंसर रहेगा। देखो वन यार्ड की अगर बात करें तो वन यार्ड आपके पास 36 इंच के इक्वल होता है और वन इंच की अगर बात करें वन इंच इक्वल होता है 2.54। अगर आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तब आपके पास ऑप्शन बी राइट आंसर आपके पास ये आपको देखने को मिलेगा 0.9144 मीटर आपके पास इसका राइट आंसर आ जाएगा। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बार ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। One yard in SI unit is equal to, तो ऑप्शन बी आपके पास इसका राइट आंसर रहेगा 0.9144 मीटर आपके पास इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास question number 69, which of the following is smallest unit. आपको बताना है कि इनमें से जो है कौन सा स्मॉलेस्ट यूनिट है। तो आपको पता ही होगा कि वन फेर्मी की अगर हम बात करें, ये आपके पास जो है सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट होता है, क्योंकि इसकी वैल्यू कितनी होती है ten is to minus fifteen metre आपके पास इसकी वैल्यू देखने को मिलती है। और मिलीमीटर की अगर बात करें, मिलीमीटर की आपके पास वैल्यू होती है ten is to six metre, ठीक है। अगर माइक्रो की पूछी होती तो ten is to minus six metre आपके पास उसकी वैल्यू होनी थी। वन वन एस्ट्रॉम्स की अगर बात करें तो इसकी वैल्यू होती है आपके पास ten is to minus ten, ठीक है। और इसी तरह हम बात करें मीटर की, तो मीटर की वैल्यू आपको पता ही है कि क्या होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास question number seventy, seventy which of which one of the following pair of quantities and their unit is a proper match. आपको बताना है कि इन जो ये क्वांटिटी दी गई है इनमें से कौन सा यूनिट आपके पास प्रॉपर मैच है। तो अगर हम बात करें इलेक्ट्रिकल फील्ड की, ठीक है, तो इलेक्ट्रिकल फील्ड की आपके पास इसमें रॉन्ग यूनिट दी गई है। और अगर हम बात करें पावर की, पावर की भी आपके पास रॉन्ग यूनिट दी गई है। बट आपको बताना है कि इनमें से जो है किस क्वांटिटी की जो है आपके पास करेक्ट यूनिट दी गई है। तो ऑप्शन बी मैग्नेटिक फ्लक्स की यूनिट क्या होती है आपके पास, weber is the SI unit of magnetic flux. Most important है, इस तरह के क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास क्वेश्चन नंबर 71। 71 क्वेश्चन है आपके पास, the unit of modulus of rigidity are. तो रिजिडिटी की अगर हम बात करें इसकी यूनिट भी आपके पास क्या होती है, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर होती हैं। ऑप्शन डी आपके पास क्वेश्चन नंबर 71 का राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास question number 72, the unit of absolute permeability is. तो एब्सोल्यूट परमिबिलिटी की जो यूनिट होती है, क्वेश्चन नंबर 72 की हम बात कर रहे हैं, ऑप्शन बी आपके पास इसका राइट आंसर रहेगा, फैरेड मीटर, फैरेड पर मीटर आपके पास इसका राइट आंसर रहेगा। One unit of absolute permeability is farad per metre आपके पास इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है 73, list first with seconds and select the correct answer using the codes given below the list. आपको जो है फर्स्ट लिस्ट से सेकंड लिस्ट को मैच करना है। अगर हम जूल की बात करें तो जूल इक्वल होता है कुलम मल्टीप्लाई वोल्ट के, ऑप्शन सी से आप मिला दीजिएगा ऑप्शन फर्स्ट को कुलम मल्टीप्लाई वोल्ट, ठीक है। ऑप्शन सेकंड की अगर हम बात करें, वोल्ट को आप जो है एम्पियर स्क्वायर मल्टीप्लाई ओम से मिला दीजिएगा, ऑप्शन एफ आपके पास वोल्ट का राइट आंसर रहेगा, ठीक है। मैं यहाँ पे ही आपको लिख देता हूँ। और नेक्स्ट है आपके पास वोल्ट। वोल्ट की अगर हम बात करें तो वोल्ट को आप मिला सकते हैं ऑप्शन ए से। ऑप्शन ए है आपके पास henry multiply ampere upon seconds, आपके पास वोल्ट का ऐसा यूनिट हो जाएगा। और लास्ट आपके पास बचता है कुलम्स। कुलम्स की अगर बात करें हम तो कुलम्स इक्वल होता है आपके पास, कुलम देखो मैं सी से डिनोट कर रहा हूँ, कुलम्स को मैं यहाँ पे ही आपके पास मिला दे रहा हूँ, ठीक है। तो कुलम्स का जो राइट आंसर होता है वो आपके पास जो है फैरेड मल्टीप्लाई वोल्ट आपके पास इसका एसआई यूनिट हो जाएगा। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बार इस तरह के क्वेश्चंस भी आपको एग्जाम में देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे, इसमें आपके पास राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 73 का जो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी आपके पास इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। 73 का ऑप्शन बी आपके पास इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, विच रिलेशंस is wrong. आपको बताना है कि इनमें से कौन सा जो है रॉन्ग है। देखो 1 कैलोरी की अगर हम बात करें तो इसकी वैल्यू क्या होती है, 4.18 जूल्स आपके पास 1 कैलोरी की वैल्यू होती है, ठीक है, इक्वल होता है। वन एस्ट्रोनॉमिकल, वन एमस्ट्रॉन्ग्स की अगर हम बात करें तो ये आपके पास ten is to minus ten metre की इक्वल होता है। वन माइक, वन मिली इलेक्ट्रॉन वोल्टेज की अगर हम बात करें, ये आपके पास इक्वल होता है 1.6 मल्टीप्लाई टेन is to minus thirteen joule के इक्वल होता है। बट अगर हम वन न्यूटन की बात करें, देखो वन न्यूटन आपके पास ten is to minus five dyne के इक्वल नहीं होता, ठीक है। वन डाइन आपके पास इक्वल होता है, वन डाइन आपके पास किसके इक्वल होता है, ten is to minus five newton के इक्वल होता है, ठीक है। ना कि, कि आपके पास वन न्यूटन होता है, वन न्यूटन इक्वल होता है आपके पास, वन न्यूटन इक्वल होता है टेन डाइन के इक्वल होता है, ठीक है। तो ऑप्शंस डी आपके पास इसमें रॉन्ग है, इसमें रॉन्ग रिलेशन ही आपके पास पूछा गया था, तो ऑप्शंस डी आपके पास इसमें रॉन्ग है, ऑप्शन डी आपके पास इसका राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 74 का। बाकी आपने ये भी याद रखना है वन कैलोरी किसके इक्वल होता है, 4.18 जूल्स के इक्वल होता है। वन एमस्ट्रॉन्ग्स की अगर हम बात करें तो आपके पास ten is to minus ten metre होता है, काफ़ी बार ये क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिला, मिला है। और वन मिली इलेक्ट्रॉन वोल्टेज की अगर हम बात करें, ये आपके पास इक्वल होती है 1.6 multiply ten is to minus thirteen joule. देखो वन मिली इलेक्ट्रॉन्स, मिली की क्या वैल्यू होती है, टेन इज टू सिक्स होती हैं। मल्टीप्लाई आपके पास जो है 1.6 मल्टीप्लाई टेन is to nineteen, अगर आप माइनस नाइनटीन करेंगे तब अगर नंबर सेम हो तो पावर्स ऐड हो जाती है, ठीक है, ये मैंने आपको पहले भी बताया। तो टेन रेज टू प्लस का सिक्स है, माइनस का आपके पास क्या है नाइनटीन है, तब आपके पास यहाँ पर क्या आ जाएगा, ten is to minus thirteen आपके पास आ जाएगा और जूल आपके पास इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। तो वन मिली इलेक्ट्रॉन वोल्टेज अगर आप पूछा गया है तो इसका जो राइट आंसर रहेगा one point six multiply ten is to minus thirteen joule आपके पास इसका राइट आंसर रहेगा। और ऑप्शन डी आपके पास रॉन्ग है, रॉन्ग रिलेशन ही आपके पास पूछा गया था, इसलिए क्वेश्चन 74 का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन आपके पास, if x is equal to A T plus B T का square where x is the distance travel by the body in the kilometres will t is the times in seconds then the unit of v are. तो यूनिट ऑफ v क्या हो जाएगी आपके पास, देखो अगर आपके पास simple x is equal to B T का स्क्वायर दिया गया है, ठीक है, तो आपके पास यहाँ पे v की वैल्यू आ जाएगी, v की वैल्यू क्या आ जाएगी, x upon t का स्क्वायर। अगर हम x की वैल्यू की देखें, सॉरी यहाँ पर क्या आ जाएगा आपके पास, t आ जाएगा। तो अगर हम देखें आप लिख सकते हैं x is equal to B T का स्क्वायर, देखो बी टी का स्क्वायर आप लिख सकते हैं, इससे आपकी b की वैल्यू आ जाएगी v is equal to x upon t का स्क्वायर, ठीक है। तो x in distance travel by a body in kilo, kilometre, तो किलोमीटर को आप मेजर कर सकते हैं किलोमीटर में, ठीक है, किलोमीटर में x को मेजर करेंगे किलोमीटर में, अपॉन t, t आपके पास क्या है, seconds in time, time in seconds, ठीक है, तो टी एस का स्क्वायर आ जाएगा नीचे, ठीक है। जब आपके पास एस का स्क्वायर ऊपर जाएगा तब आपके पास क्या आ जाएगा, किलोमीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो ऑप्शन आपके पास सी इसका राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 75 का, kilometre per second square is a right answer question number 75।
तो ये थे आज के 25 क्वेश्चंस जो आज हमने डिस्कस किए हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन हैं, बार बार यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में आपको देखने को मिलेंगे। चाहे तो आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देख लीजिएगा। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन थे जो आज हमने डिस्कस किए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर अपने फ्रेंड सर्कल में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, और जिन्होंने भी जो है इस चैनल का स्टडी ग्रुप ज्वाइन किया है उन सभी से रिक्वेस्ट रहेगी कि आप जरूर जो है अपने चैनल व्हाट्सएप पे भी स्टेटस लगाएं और ताकि चैनल को आप, आपका सपोर्ट मिलता रहे और चैनल भी प्रमोट हो, ताकि जो है मैं भी अच्छी से अच्छी वीडियो, अच्छी से अच्छी क्वालिटी की वीडियो अगर हम बात करें आपके लिए लेके आऊँ, ताकि आपका एग्जाम इस बारी जरूर क्वालिफाई हो। तो आप सभी से रिक्वेस्ट रहेगी कि जितने भी सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं जिन्हें आप यूज़ करते हैं उन सभी पे चैनल को जरूर शेयर कीजिएगा, इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा और आप चैनल को जरूर सपोर्ट करिए। बाकी आपको इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए आप हमारे साथ बने रह सकती हैं। हमारे साथ बने रहने के लिए आप सभी का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।